खबर राजिस्थान के भरतपुर जिले की है जहां भारी बारिश की वज़े से बार जैसे नजारे देखने को मिल रही है इस बार की वज़े से जिले के सबसे बड़े डाम बरेठा की एक गेट खोल दिये गए जिसे इलाके में पानी का लेवल बढ़ गया ऐसे में कई इलाके गंभीर रूप से प्रभावित हुए पानी अब घरों के अंदर घुसने लगा है इस स्थानिय लोगों को गंभीर परिश्वानियों का सामना करना पड़ रहा है निचले इलाकों में बसे लोग अब अपने घरों को छोड़ कर सुरक्षित स्थानों की ओर पलायन कर रही है स्थानिय निवासी कुल्दीब सोलंकी ने लोकली टीम को बताया कि बरेठा बांध से छोड़ा गया पानी कुकनन्द नदी के जरिये सूपा, नरॉली, कोठी खेडा और पूराबाई खेडा होते हुए भरतपूर की ओर जा रहा है इस नदी के रास्ते में आने वाले कई गाउं में पानी घरों के भीतर तक घुष चुका है जिसे कई परिवार बेधर हो गए हैं और उन्हें सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए मजबूर होना पड़ा है कुलदीव सोलंकी ने बताया कि पूराबाई खेडा गाउं की स्थिती सबसे खराब है जहां घरों के अंदर पानी कई फीट कख भर गया है उन्होंने बताया कि कुकनंद नदी के पानी का बहाव बढ़ने से पास में बना मिट्टी का पुल तूट गया जिससे गाउं में पानी भर गया इसके चलते उन्होंने प्रिश्वासन से इस कच्चे पुल को फिर से बनवाने की गुजारिश की है ताकि भविश्य में ऐसी स्तिती से बचा जा सके और गाउं वासियों को राहत मिल सके ग्रामेर इलाकों में सडकों पर पानी जमा हो जाने की वज़े से यातायात बुरी तरहा से प्रभावित हो गया है इससे लोगों का बाहर निकलना और रोजमरा का जरूरी समान लाना मुश्किल हो गया है प्रश्वासन ने राहत और बचाफ कारियों के लिए टीमें तेनाब की हैं अधिकारी स्तिती पर लगतार अपनी नजर बनाए हुए है और पानी को हटाने की कोशिशे जारी है राहत का समान बातने और प्रभावित लोगों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाने के लिए प्रश्वासन की टीमें लगतार काम कर रही है लोकल एटींग के लिए भरतपुर से मनीश गोस्वामी की रिपोर्ट